Welcome back to clean news UP. चलिए देखते हैं uttar pradesh की 25 फटाफट बड़ी खबरों को। इससे पहले आप न्यूज को कहां से देख रहे हैं हमें कमेंट में बताना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही हमारे Facebook Page को भी फॉलो करें। Facebook Page का लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। यूपी के 15,143 विद्यार्थियों को मिलेगी छात्रवृत्ति, 15 मार्च तक करें आवेदन। uttar pradesh के राजकीय सहायता प्राप्त और स्थानीय निकाय के स्कूल्स में कक्षा 8 में पढ़ने वाले 15,143 छात्र छात्राओं को मिलने वाली राष्ट्रीय आय और योग्यता आधारित छात्रवृत्ति योजना परीक्षा 2022-23 के लिए सोमवार से ऑनलाइन आवेदन शुरू हो गए हैं। निदेशक मनोविज्ञानशाला उषा चंद्रा के अनुसार छात्र छात्राएं वेबसाइट पर 15 मार्च तक आवेदन कर सकते हैं। इसके अंतर्गत देश भर के 1 लाख मेधावियों को कक्षा 9 से 12 तक प्रतिमाह 1000 या प्रतिवर्ष 12,000 रुपए की छात्रवृत्ति सीधे खाते में भेजी जाती है। गंभीर मरीजों को मिलेगी राहत, 12 ऑपरेशन थिएटर फिर से शुरू। लखनऊ पीजीआई में डेढ़ माह से ऑपरेशन की प्रतीक्षा करने वाले 100 से ज्यादा गंभीर मरीजों को राहत मिलेगी। संस्थान में जनवरी से बंद पड़े 12 ऑपरेशन थिएटर क्रियाशील हो गए। दिल, दिमाग, पेट, प्रोस्टेट समेत दूसरे विभागों के गंभीर मरीजों के ऑपरेशन और गुर्दा प्रत्यारोपण वाले मरीजों के ऑपरेशन प्राथमिकता के आधार पर होंगे। ओपीडी और मरीजों को फोन कर ऑपरेशन के लिए बुलाया जा रहा है। corona की तीसरी लहर के चलते पीजीआई के राजधानी कोविड अस्पताल में मरीज बढ़ने पर जनवरी में मरीजों के ऑपरेशन टाल दिए गए थे। वजह यहां के राजधानी कोविड अस्पताल में संक्रमित मरीजों के इलाज में डॉक्टर और स्वास्थ्य कर्मियों की ड्यूटी लगा दी गई थी। भारी संख्या में डॉक्टर और स्वास्थ्यकर्मी पॉजिटिव हो गए थे। Kanpur Lucknow Expressway 30 महीने में तैयार होगा, German तकनीक से बनेंगे Amenity Center. Kanpur Lucknow के बीच चलना अब और भी आसान हो जाएगा। दोनों महानगरों के बीच 6 लेन एक्सप्रेसवे बनने से वाहन फर्राटा भरेंगे, जिसे कंपनी 30 महीने में तैयार करेगी। कंपनी को जनवरी 2025 तक पूरा करने को कहा गया है। एक्सप्रेसवे पर चलने वाले लोगों को रेस्टोरेंट से लेकर वर्कशॉप, पेट्रोल पंप, सीएनजी आदि की सुविधाएं मिलेंगी। एक्सप्रेसवे को रिंग रोड से जोड़ा जाएगा। इसके लिए पीएनसी कंपनी को ठेका दिया गया है। एक्सप्रेसवे पर अचानक जानवर या फिर कोई और अन्य वाहन न जाए, इसकी भी व्यवस्था की जा रही है। दूध व्यापारी व पशुपालकों के लिए अच्छी खबर, प्रति लीटर दूध पर 3 रुपए सब्सिडी। uttar pradesh सरकार दूध उत्पादन को बढ़ावा देने के लिए तमाम तरह की योजनाएं चलाती है। डेयरी खोलने के लिए पशुपालकों को uttar pradesh सरकार की ओर से कई योजनाओं के तहत सब्सिडी दी जाती है। वहीं अब दूध की गुणवत्ता के आधार पर दूध की बिक्री पर सरकार सब्सिडी दे सकती है। ये सब्सिडी दूध की गुणवत्ता के आधार पर प्रति लीटर 3 रुपए तक हो सकती है। हालांकि अभी तक सरकार की ओर से इस योजना को लेकर कोई औपचारिक घोषणा नहीं की गई है। कितनी खतरनाक होगी corona की चौथी लहर, जाने आईआईटी कानपुर के वैज्ञानिक ने क्या कहा। corona की चौथी लहर कब आएगी अब ये कहना मुश्किल है। हालांकि वो भी तीसरी लहर की तरह ही होगी, मतलब कम समय के लिए और कम घातक होगी। ये दावा है आईआईटी कानपुर के वरिष्ठ वैज्ञानिक प्रोफेसर मणिंद्र अग्रवाल का। प्रोफेसर अग्रवाल का कहना है कि चौथी लहर कब आएगी इसका आकलन करना अभी मुश्किल है। जब चौथी लहर की शुरुआत होगी तब इसके फैलाव और पीक का आकलन किया जा सकेगा। प्रोफेसर अग्रवाल ने कहा कि देश में 90% लोगों में प्राकृतिक प्रतिरोधक क्षमता विकसित हो गई है और वैक्सीनेशन भी लगभग पूरा हो रहा है।
दस मार्च के बाद जारी हो सकता है नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस एसआई भर्ती परीक्षा का रिजल्ट। uttar pradesh पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की नौ हज़ार पाँच सौ चौंतीस पुलिस उप निरीक्षक भर्ती परीक्षा का रिजल्ट 10 मार्च 2022 के बाद जारी हो सकता है। अब तक रिजल्ट रुके होने के पीछे एक कारण ये है कि विधानसभा चुनाव। एसआई परीक्षा रिजल्ट की तरह ही यूपी टीईटी का रिजल्ट भी रुका हुआ है। टीईटी रिजल्ट को लेकर uttar pradesh सरकार में सचिव अनामिका सिंह ने सचिव परीक्षा नियामक प्राधिकारी अनिल भूषण चतुर्वेदी को भेजे पत्र में लिखा था कि चुनाव के दौरान आदर्श आचार संहिता लागू होने के कारण मुख्य सचिव की अध्यक्षता में 15 फरवरी को आयोजित स्क्रीनिंग कमेटी की बैठक में टीईटी के परिणाम को स्थगित करने की संस्तुति की है। भाजपा के सत्ता में आने के बाद से हमारी आय दस गुना बढ़ी, वाराणसी के नाविक बोले। वाराणसी में सीएनजी नाव चलने के बाद नाविकों का कहना है कि पिछले कुछ वर्षों में उनकी आय में लगभग दस गुना बढ़ोतरी हुई। नाव चलाने वाले सोनू निषाद ने कहा कि मेरे पूर्वज अस्सी घाट पर नाव चलाते थे। पहले गुजारा करना वास्तव में मुश्किल था, लेकिन अब पिछले कुछ वर्षों में हमारी आय में वृद्धि हुई, लगभग दस गुना वृद्धि हुई। वाराणसी के सभी घाटों की नियमित सफाई और मंदिर के जीर्णोद्धार के कारण बड़ी संख्या में पर्यटक मंदिर शहर में आ रहे हैं। हर घर के एक सदस्य को मिलेगी नौकरी, किसानों को निःशुल्क बिजली, दमदार सरकार के लिए चुने विधायक। सीएम ने कहा कि इस बार सरकार आने पर उज्ज्वला योजना के लाभार्थियों को होली दीपावली पर निःशुल्क रसोई सिलेंडर दिया जाएगा। ट्यूबवेल कनेक्शन धारी किसानों को निःशुल्क बिजली मिलेगी। सामूहिक विवाह योजना के तहत इक्यावन हजार से बढ़ाकर एक लाख रुपए दिए जाएंगे। बीते पांच वर्षों में पांच लाख लोगों को नौकरी दी गई। इस बार सरकार बनने पर हर परिवार के एक सदस्य को नौकरी दी जाएगी। सीएम yogi ने जनपद के चारों विधानसभा से प्रत्याशियों को जिताने की अपील करते हुए कहा कि दमदार सरकार के भरोसे दमदार कार्य किया जाता है। दमदार सरकार के लिए विधायक चुनेंगे तभी दमदार सरकार बनेगी। यूक्रेन में फंसे छात्र लगा रहे मदद की गुहार, यूपी के 1980 लोगों ने वापसी के लिए मांगी मदद। uttar pradesh से करीब 1980 लोगों ने यूक्रेन से घर वापसी के लिए मदद की गुहार लगाई। इसमें बड़ी संख्या में छात्र शामिल हैं। प्रदेश सरकार वहां फंसे भारतीयों की जानकारी के लिए लगातार संपर्क बनाए हुए है। वहीं सोमवार को सैंतीस बच्चे भारत लौट आए। यूक्रेन से वापस लौटे छात्रों की कुल संख्या 100 हो गई है, लेकिन बड़ी संख्या में अब भी कई लोग वहां फंसे हैं। मुख्य सचिव दुर्गा शंकर मिश्रा ने बताया कि प्रदेश सरकार ने राष्ट्रीय राजधानी से बच्चों को उनके गंतव्य स्थान तक पहुंचाने की निःशुल्क व्यवस्था की है। केदारनाथ धाम के कपाट 6 मई को खुलेंगे। केदारनाथ धाम के कपाट 6 मई को सुबह छह बजकर पच्चीस मिनट पर खोले जाएंगे। महाशिवरात्रि पर शीतकालीन गद्दी स्थल ओमकारेश्वर मंदिर ऊखीमठ में बारहवें ज्योतिर्लिंग में शामिल भगवान केदारनाथ के कपाट खुलने की तिथि तय हो गई है। वैदिक पूजा अर्चना के साथ ही पारंपरिक रीति रिवाज के तहत घोषित की गई तिथि। शीतकाल के छह महीने कपाट बंद होने के बाद केदारनाथ के कपाट खुलने की तिथि निश्चित कर दी गई। ओमकारेश्वर मंदिर ऊखीमठ से बाबा केदार की डोली 2 मई को केदार धाम के लिए प्रस्थान करेगी। ओमकारेश्वर मंदिर ऊखीमठ में पौराणिक परंपराओं के अनुसार शिवरात्रि के पर्व पर केदारनाथ के कपाट खुलने की तिथि वैदिक पूजा अर्चना के साथ ही पारंपरिक रीति रिवाज के तहत घोषित की गई।
यूपी में 6 मार्च तक कैसा रहेगा मौसम, विभाग का पूर्वानुमान जारी। फरवरी माह खत्म हो गया। यूपी के मौसम में फरवरी में बड़े उतार चढ़ाव देखने को मिले। कभी ठंडी हवाओं और जोरदार सर्दी तो कभी बारिश और ओलावृष्टि का कहर। फरवरी माह के अंत में मौसम में बदलाव होता रहा। मार्च की शुरुआत हो गई है। मौसम कैसा रहेगा इस बारे में मौसम विभाग ने पूर्वानुमान जारी कर दिया है। uttar pradesh में 6 मार्च तक मौसम कैसा रहेगा? राजधानी लखनऊ में सुबह सुहावनी है, दोपहर थोड़ी गर्म पर ठंडी हवाओं के झोंकों के आगे गर्मी का रंग फीका हो जा रहा है। फिर शाम और रातें थोड़ी ठंडी रही। मौसम विभाग के अनुसार ये चक्र अभी कुछ और दिन तक चलेगा। ताजमहल में मुफ्त प्रवेश से अफरा तफरी, भारी भीड़ को रोकने के लिए लाठीचार्ज, कई बच्चे पिछड़े। मंगलवार को ताजमहल जाने वाली सड़कें सैलानियों से लबालब रहीं। हर गली में भीड़ थी। स्मारक परिसर में तो पैर रखने की जगह नहीं। भीड़ इतनी कि चेकिंग हो तो कैसे हो। सुरक्षा कर्मियों ने अपनी सहायता को वॉलंटियर्स लगाए पर वो भी फेल हो गए। जनसैलाब में बच्चे भी सुरक्षित नहीं बचे, अपने परिजनों से छूट गए। बार बार भीड़ नियंत्रित करने की कोशिश जब नाकाम हुई तो सुरक्षा बलों ने लाठियां फटकारी। सुबह से लेकर शाम तक ताजमहल पर यही चलता रहा। छठे चरण के लिए थमा प्रचार का शोर। CM yogi और स्वामी प्रसाद के इलाकों समेत 10 जिलों के सत्तावन सीटों पर 3 को वोटिंग। विधानसभा चुनाव में छठे चरण के लिए मंगलवार के शाम 6 बजे प्रचार का शोर थम गया। छठे चरण में 10 जिलों की सत्तावन सीटों पर 3 मार्च को मतदान होना है। इस चरण में CM yogi की सीट और जिले गोरखपुर में मतदान होना है। इसके अलावा भाजपा से सपा में आए स्वामी प्रसाद मौर्य की सीट फाजिल नगर में वोटिंग होगी। इन दोनों सीट्स पर सभी की नजरें टिकी रहेंगी। गोरखपुर के अलावा अंबेडकर नगर, बलरामपुर, सिद्धार्थनगर, बस्ती, संत कबीर नगर, महाराजगंज, गोरखपुर, कुशीनगर, देवरिया व बलिया जिलों में मतदान होगा। यूपी चुनाव का ट्रेंड और भाजपा की चुनौती क्या है, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का इशारा। यूपी में 5 चरणों के चुनाव हो चुके हैं। छठे चरण का चुनाव 3 मार्च को होगा। इससे पहले सभी पार्टीज ने ताकत झोंक दी। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी लगातार चुनाव प्रचार में लगे हैं। बलिया में उन्होंने भाजपा प्रत्याशियों के लिए प्रचार किया। इस दौरान उन्होंने कहा कि यूपी चुनाव में पिछले 3-4 दशकों से चले आ रहे ट्रेंड के बारे में लोगों को बताया। ये भी कहा कि भाजपा की रणनीति इस ट्रेंड को तोड़ने के लिए तैयार है। कांग्रेस सपा ने दलितों, भाजपा ने मुसलमानों की अनदेखी की। सपा और कांग्रेस पर दलित, पिछड़ों और आदिवासियों की उपेक्षा करने और भाजपा पर मुस्लिम अल्पसंख्यकों की अनदेखी करने का आरोप लगाते हुए बसपा सुप्रीमो mayawati ने कहा कि उनकी पार्टी सही मायने में समाज के दलित, वंचित और उपेक्षित वर्गों को साथ लेकर चली है। कहा कि सरकार बनने पर गरीब और मजदूर समाज को रोजी रोटी के साधन दिए जाएंगे। मिर्जापुर में मंगलवार को जनसभा को संबोधित करते हुए कहा कि इस इलाके को मुख्यधारा से नहीं जोड़ने का कारण नक्सलवाद पनपा। आदिवासियों का भी बड़े पैमाने पर शोषण हुआ। बसपा की सरकार बनने पर आदिवासी क्षेत्र को विकसित किया जाएगा।
CM yogi का सपा बसपा पर तंज, बोले छुटभैया नेता नेपाल भागने की फिराक में हमने बढ़ा दी बॉर्डर पर सख्ती। मुख्यमंत्री yogi आदित्यनाथ ने कहा कि प्रदेश में पांच चरण में संपन्न चुनाव में भाजपा के पक्ष में जबरदस्त रुझान आने के बाद सपा और बसपा के बड़े नेता जहां विदेश के टिकट बुक करा लिए हैं, वहीं आर्थिक रूप से कमजोर इन दलों के छुटभैया नेता भी उन्हीं की राह पर हैं। वे पड़ोसी मुल्क नेपाल भागने की फिराक में हैं। इनको रोकने के लिए 10 मार्च तक बॉर्डर पर सख्ती बरतने के निर्देश दिए गए। मुख्यमंत्री मंगलवार को कपिलवस्तु विधानसभा क्षेत्र के भाजपा प्रत्याशी श्याम धनी राही के समर्थन में बुद्ध विद्यापीठ इंटर कॉलेज बर्डपुर में व डुमरियागंज में भाजपा प्रत्याशी राघवेंद्र प्रताप सिंह के समर्थन में राजकीय कन्या इंटर कॉलेज डुमरियागंज में आयोजित जनसभा को संबोधित कर रहे थे। modi सरकार ने बाईस दशमलव पाँच पाँच करोड़ लोगों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किए पैसे। modi सरकार ने बाईस दशमलव पाँच पाँच करोड़ लोगों के बैंक अकाउंट में ट्रांसफर किए पैसे। केंद्र सरकार ने देश के करीब 20 करोड़ से अधिक लोगों के बैंक खातों में प्रोविडेंट फंड अकाउंट में आठ दशमलव पचास परसेंट की रेट से फंड ट्रांसफर किए। आप भी एसएमएस के माध्यम से अपने बैंक खाते में जमा हुई राशि को चेक कर सकते हो। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi के नेतृत्व में बाईस दशमलव पाँच पाँच करोड़ लोगों के बैंक खातों में पैसे ट्रांसफर कर दिए गए। हाल ही में ईपीएफओ के द्वारा अपने ट्विटर हैंडल पर इस बात की इंफॉर्मेशन दी गई है। गाय भैंस पालने वालों को सरकार की तरफ से मिलेगा चालीस से साठ हजार का लोन, करें रजिस्ट्रेशन। केंद्र सरकार ने देश के हर वर्ग के लिए कई तरह की योजनाओं की शुरुआत की है। गरीबों, किसानों, बच्चों और महिलाओं के कल्याण के लिए modi सरकार की तरफ से कई ऐसी स्कीम शुरू की गई हैं जिसके तहत सभी को लाभ मिलता है। इसी बीच किसानों के लिए पशु किसान क्रेडिट कार्ड योजना की भी शुरुआत हुई। इस स्कीम के तहत गाय, भैंस, मुर्गी, भेड़, बकरी आदि पालने वालों को सरकार आर्थिक रूप से मदद प्रदान करती है। रेलवे ने यात्रियों को दी बड़ी राहत, ट्रेन में अब जनरल टिकट लेकर यात्रा कर सकेंगे लोग। देश में corona को लेकर हालात सुधरने के बाद भारतीय रेलवे ने ट्रेन में फिर से अनरिजर्व्ड कोच शुरू करने का फैसला किया। गौरतलब है कि अब तक कोविड के कारण सामान्य डब्बों के लिए भी रिजर्वेशन कराना होता था। जो ट्रेन एक जोन से दूसरे जोन की तरफ जाती थी, वे सारी ट्रेन रिजर्वेशन ओनली ट्रेन की तर्ज पर चल रही थी। बहरहाल कोविड के नए मामलों की संख्या में आई कमी के बाद अब यात्री सामान्य टिकट लेकर सामान्य डब्बे में सफर कर सकेंगे, लेकिन ये सुविधा आगे चार महीने के लिए बुक हो चुकी सीट्स के लिए नहीं होगी। पीपीएफ, एनपीएस और सुकन्या अकाउंट्स में जमा करें न्यूनतम राशि, नहीं तो बंद हो जाएगा खाता। यदि आपके पास public provident fund, national pension scheme या सुकन्या समृद्धि योजना का अकाउंट है तो ये खबर आपके लिए बेहद जरूरी है। यदि इनमें से किसी भी अकाउंट में आपने इस वित्त वर्ष में पैसे जमा नहीं करवाए तो तुरंत कुछ पैसे जमा करवा दें। यदि आपने ऐसा नहीं किया तो आपका अकाउंट निष्क्रिय हो जाएगा और एक बार अकाउंट इनएक्टिव होने के बाद फिर से एक्टिव कराने के लिए जुर्माना देना पड़ेगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आप इनकम टैक्स के लिए दो कर व्यवस्थाओं में से एक को चुन सकते हैं।
एचआई वीजा रजिस्ट्रेशन कल से हुआ शुरू, बिना इंटरव्यू अमेरिका जाने का मौका, दो स्टेप में करें अप्लाई। अमेरिका ने भारतीय लोगों को वीजे के लिए पर्सनल इंटरव्यू में छूट देने की आधिकारिक घोषणा कर दी है। अमेरिका के एक सीनियर अधिकारी ने इस मामले पर इंडियन कम्युनिटी को आधिकारिक तौर पर जानकारी दी। राष्ट्रपति जो बाइडेन के एशियाई अमेरिकी सलाहकार अजय जैन भुटोरिया ने कहा कि वीजा रजिस्ट्रेशन के लिए ये जरूरी कदम उठाया गया। इसकी काफी समय से डिमांड हो रही थी। अब हमारे दोस्तों और करीबी परिवारों के लिए काफी हेल्पफुल होगा, जिनकी चिंता इंटरव्यू को लेकर ज्यादा होती थी। अब वो परेशानियां दूर हो गई हैं। इस नियम के तहत छूट पाने वाले लोगों में students visa, visa S, visa M और एकेडमिक वीजा जी भी शामिल हैं। यूक्रेन से लौटे मुस्लिम छात्रों के परिजन बोले, modi की बात में है दम, yogi भी नहीं है कम। प्रधानमंत्री नरेंद्र modi का यूक्रेन में भी जलवा है, इसकी बानगी संभल में देखने को मिली। भारत सरकार यूक्रेन में फंसे जिन छात्रों को वापस लाई, उनमें चार संभल के हैं। रुकनुद्दीन सराय के छात्र से बात की तो उसने यूक्रेन से हंगरी बॉर्डर और फिर इंडिया और इंडिया में भी घर तक फ्री वापसी की जो दास्तान सुनाई, उससे सीना गर्व से ऊंचा हो जाता है। पूरा परिवार जहां पीएम modi के लिए नतमस्तक है, वहीं दिल्ली से घर तक पहुंचाने वाले सीएम yogi का भी बार बार शुक्रिया अदा कर रहा है। आपको बता दें कि यूक्रेन में यूक्रेन और रूस की जंग के बीच संभल के तेरह छात्र भी फंस गए, जिन्हें लेकर परिजन जहां चिंतित थे, वहीं छात्र भी परेशान थे। हालांकि पीएम नरेंद्र modi ने सभी भारतीयों को वापस भारत लाने का आश्वासन दिया है। एसबीआई ग्राहकों के लिए बड़ी खबर, अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों के बाद रूसी संस्थाओं के साथ लेन देन नहीं करेगा बैंक। एक रिपोर्ट के अनुसार एसबीआई ने सेकंड रूसी संस्थाओं के साथ लेन देन करना बंद कर दिया है। राइटर्स के द्वारा देखे गए एक पत्र और मामले की जानकारी रखने वालों के अनुसार यूक्रेन पर आक्रमण के बाद रूस पर लगाए गए अंतर्राष्ट्रीय प्रतिबंधों के अधीन भारत का सबसे बड़ा बैंक रूसी संस्थाओं से जुड़े किसी भी लेन देन को प्रोसेस नहीं करेगा। ई इनवॉइस के नए नियम के दायरे में एक दशमलव आठ शून्य लाख कंपनीज और आएंगी। छोटे और मध्यम कारोबारों में कम होगी टैक्स की चोरी। 20 करोड़ से ज्यादा टर्नओवर के कारोबार से कारोबार लेन देन करने वाले कंपनीज के लिए आवश्यक इलेक्ट्रॉनिक इनवॉइसिंग का नियम लागू होने जा रहा है। एक सरकारी अधिकारी के मुताबिक इस नियम के लागू होने से वस्तु और सेवा कर पंजीकरण में पिछहत्तर फीसदी की बढ़ोतरी होगी। अब ट्रेन में सोने को लेकर भी बना नियम, जान लीजिए नई गाइडलाइन, वरना देना पड़ सकता है जुर्माना। अगर आप जल्द ही ट्रेन से कोई यात्रा करने वाले हैं या अक्सर ट्रेन से यात्रा करते हैं तो ये खबर आपके काम की है। होली का त्योहार आने वाला है, ऐसे में ज्यादातर लोग छुट्टियों पर घर जाने की तैयारी में लगे हैं। दरअसल रेलवे यात्रियों की सहूलतों को देखते हुए अक्सर नियम बनाता रहता है। इससे पहले रेलवे ने corona को लेकर नई गाइडलाइन जारी कर दी, लेकिन अब रेलवे ने यात्रियों की नींद में कोई खलल ना पड़े और वो यात्रा के दौरान चैन से नींद सो सकें, इसके लिए नियम बनाया है। इस नए नियम के बारे में जानना बेहद जरूरी है। इसके मुताबिक अब आपकी सीट, कंपार्टमेंट या कोच में कोई भी पैसेंजर तेज आवाज में मोबाइल पर बात नहीं कर सकता और ना ही ऊंची आवाज में गाने सुन सकता है। दरअसल यात्रियों द्वारा की गई इस तरह की कई शिकायतों के बाद रेलवे ने ये नियम बनाया है। तो ये थी आज की 25 फटाफट बड़ी खबरें। अगर आपको न्यूज़ पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। धन्यवाद।